नमस्कार दोस्तों, डॉक्टर जै हल्ट एजुकेशन में आपका स्वागत करता हूँ और आज हम बात करेंगे एक नए टॉपिक पर आज का टॉपिक है प्रेग्नेंसी के बाद बोदी को बापस सेट में लाने के लिए क्या करना चाहिए तो आज हम इसी सम्मंद में जानेंगे जब लोग आपको बताते हैं कि मा बनने के बाद चीजें एक जैसी नहीं होती तो उनका मतलब केवल और केवल आपके जीवन में आने वाले बदलाव से ही नहीं होता है बलकि उन सारीरिक परवर्थन से भी होता है जो मात्रत का एक इस्सा है मा बनना बहुत ही सुखद अनुवग होता है लेकिन अक्सर मा बनने के बाद आपको एहसास होता है कि आपका सरीर पहले के जैसार नहीं रहा है कुछ महलाओं को लगता है कि वो पहले की तरह अपने सरीर को सेप में नहीं ला सकती लेकिन ये सच नहीं है आज मैं इस वीडियो में आपको बताऊँगा कि गर्वावस्ता के बाद सरीर में हुए सारीरिक परवर्दन से निपटने के लिए कुछ टिप्ट दूँगा जिन से आप अपनी बॉडि को पहले जैसा सेप में ला सकती है और बिलकुल पहले की तरह हो सकती है तो वीडियो देखने से पहले अगर मेरे चैनल पर आप नए हैं मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है बैल आइकन को ही आप अपने मातरत्व प्यासों में इतना व्यस्त हो सकते हैं कि आपको पहले जैसे आकार में बापस आना एक सपने की तरह लग सकता है इसके लिए मैं बताना चाहता हूँ कि नॉर्मल डिलीवरी के दो से तीन महीने और सीजेरियन सेक्षन के चार महीने बाद बैयाराम करना सबसे अच्छा होता है एक्सरसाइज और अन्य वजन कम करने की गत्विदियों में जल्दी करने से इस्तन पान के उत्पादन में कमी और कमजोर लिगामेंट रोग प्रतरोदत शम्ता की कमी बीक लिगामेंट के कारण यूट्राइन प्रोलेप्स की सम्भावना बढ़ जाती है 40 की उम्र के बाद इस्चे नवटने के लिए आपको कीगल एक्सरसाइज करनी चाहिए अगर आप कीगल एक्सरसाइज करेंगे तो आपका पैल्विक फ्लोर मसल्स बीक नहीं होगे तो आपका यूट्राइन प्रोलेप्स नहीं होगा और आपका जो नीचे का हिस्सा बढ़ा हुआ है वो शेप में आजाएगा प्रेगनेंसी के बाद पेट के आकार में ब्रत्धी होना पेट आपके सरीर का हिस्सा है जो गरवावस्ता से सबसे ज़्यादा प्रभावित होता है जब एक बार आपका फ्लैट और तना पेट खराब हो जाता है तो गरवावस्ता के दोरान और बाद के कुछ महीनों तक ऐसा ही रह सकता है यूटरस को अपने मूल आकार में आने के लिए छे सब्ता लगते हैं जो आपके पेट के आकार को कम करने में मदद कर सकते हैं इसके लिए आप गहरी सांस लेने वाली पेट की exercise का अभ्यास करें जो आपके पेट की मास्पेशियों को टॉन रखने में मदद करेगी डिलीवरी के 3-4 महीने के बाद एप्टो मन क्रंच का बिकल्प चुने इसे डिलीवरी के पहले 3 महीने के भीतर करने से बचे क्योंकि इससे पेट की मसल्स के बीच का गैप बढ़ सकता है प्रसब के बाद इस्तनों का लटकना हार्मोनल उतर चड़ाव के कारण इस्तन पान कराते समय आपको एक अन्य समझ्या सरीर परवर्टन का अनुहब हो सकता है जो इस्तनों का बिस्तार और सखिलता को बढ़ाता है के दिए आपको पुसब को चैस्ट प्रेस और चैस्ट फ्लाइज जैसे एक्सरसाईज इस्तनों के 4 ओर की मास्पेशियों को टॉन करनी में मदब करते हैं और उन्हें लिप्ट करते हैं लेकिन इन एक्सरसाईज की कोशिस करने से पहले अपने डॉप्टर से सला जरूर ले ले अगर आप ये एक्सरसाईज अबनाएंगे तो आपकी body पहले जैसे shape में आ जाएगी तो आप इन tips को follow करके आप अपनी body को पहले जैसे shape में ला सकते हैं और इस सम्मंग में अगर मेरे से कोई सला या सुझाब चाहते हैं तो comment करिए और personally मेरे से कोई सला या सुझाब चाहते हैं तो description में मेरा whatsapp number है आप मेरे को whatsapp कर सकते हैं मैं आपको reply दूँगा आज का मेरा ये वीडियो आपको useful लगा है तो like करिए family friends को share करिए और मेरे channel को subscribe करिए bell icon को जरूर तबाइए जिससे आगे कोई topic डालूँ तो वो आप तक पहुंच सके तो अब लेता हूँ विदा मिलते हैं